एक बहुत बड़ी breaking news आ रही है इसराइल से जहां इसराइल ने लेबनन पर अब तक का सबसे बड़ा हमला कर दिया है और इसराइल ने लेबनन में 300 से ज्यादा मिसाइल एदाग दिया है इस विजण हमले में करीब 500 लोगों की जान चली गई और 1000 से ज्यादा लोग घायल बताये जा रहे है ये breaking news आ रही है लेबनन से जहां लेबनन के स्वास्त मंतराले के मताबिक मारे गए लोगों में महिलाएं बच्चे और स्वास्त कर्मी भी भी हैं पाजा जंग शुरू होने के बाद से लेबनन में सबसे बड़ा हमला बताया जा रहा है और हमले के बाद से लेबनन में स्कूल दो दिन के लिए बंत कर दिये गए हैं ये बहुत बड़ी संख्या में लोग सुरक्ष स्थानों की और जाद रहे हैं और ये बहुत बड़ी news इस्राइल ने लेबनन पर बहुत बड़ा हमला कर दिया है और बड़ी संख्या में लोग सुरश्षे स्थानों की तरफ बढ़ रहे हैं पिछले चार दिनों में लेबनन में इसराइल से 900 से जाधा मिसाले दाग दी है और इसके बाद 500 से ज्यादा लोगों की जान चली गई है और 1000 से ज्यादा लोग घाल बताए जा रहे हैं ये बहुत बड़ी न्यूस आ रही है लेबनन से जहां इसराइल ने मिसाईले फिर से दाग दी है और अब तक का सबसे बड़ा हमला कर दिया है